हेलो यूट्यूब फैमिली, आप देख रहे हैं Jordan Gardening World. आपका मेरे गार्डनिंग चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपको बहुत उपयोगी किचन से निकलने वाले प्याज के छिलके का उपयोग बताऊंगी कि मैं उसे किस तरह से उपयोग करती हूँ। प्याज के छिलके को बेकार समझकर यदि आप फेंक रहे हैं तो ये वीडियो देखने के बाद आप प्याज के छिलके को नहीं फेंकेंगे। मैं प्याज के छिलके का यूज किस तरह से अपने पेड़ पौधों में करती हूँ, इस वीडियो में मैं आपसे शेयर करूँगी। मैं चार तरीक़ों से प्याज के छिलके का यूज़ करती हूँ। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। प्याज के बेकार छिलके का पहला यूज़ करने के लिए आपको छिलके का पाउडर बनाना पड़ेगा। प्याज के छिलके को अच्छे से धूप में सुखा दे। प्याज के छिलके एक दिन में ही आसानी से धूप में सूख जाती है। मिक्सी में चार से पाँच मुट्ठी प्याज के छिलके डालकर उसका पाउडर बना लें। प्याज के छिलके के पाउडर को आप एयर टाइट कंटेनर में स्टोर करके रख सकते हैं। इस छिलके में पोटेशियम काफ़ी होता है। आप किसी भी प्रकार के पौधे में इस पाउडर को डाल सकते हैं। देखिए, प्याज के छिलके का पाउडर तैयार हो गया है। गमले की मिट्टी को गुड़ाई करके आप यह पाउडर डाल दें। मैंने कल ही मिट्टी की गुड़ाई की थी, इसलिए आज मैं गुड़ाई नहीं कर रही हूँ। महीने में दो बार आप इसे पौधे में दे सकते हैं। छोटे गमले में एक चम्मच दें और बड़े गमले में आप दो चम्मच दें। आप इंडोर प्लांट में भी और आउटडोर प्लांट में भी प्याज के छिलके का पाउडर डाल सकते हैं। प्याज के छिलके को आप मल्चिंग के लिए भी पौधे में यूज कर सकते हैं। गर्मी के दिनों में मल्चिंग करने से मिट्टी में नमी बनी रहती है। प्याज के छिलके में पोटेशियम, जिंक, कैल्शियम, सल्फर जैसे पोषक तत्व होते हैं।
प्याज के छिलके धीरे धीरे मिट्टी में डिकम्पोस्ट होते हैं। प्याज के छिलके में जो भी पोषक तत्व है वे पौधों में मिलते रहते हैं। पोटेशियम की कमी को भी मिट्टी से दूर करने के लिए प्याज के छिलके का उपयोग कीजिए। चलिए अब देखते हैं मैं प्याज के छिलके का खाद कैसे बनाती हूँ। गमले में मिट्टी का एक लेयर बनाइए। इसके बाद प्याज के छिलके को डालें। इसी तरह गमले भर लें। धीरे धीरे प्याज के छिलके से खाद बनना शुरू हो जाएगा। इस गमले में आप प्लांट भी लगा सकते हैं। प्याज के छिलके का खाद बनने में लगभग दो से तीन महीने लग जाते हैं। प्याज के छिलके का खाद का रिजल्ट काफ़ी अच्छा मिलता है। आप भी अपने किचन से निकलने वाले प्याज के छिलके से खाद बना सकते हैं। प्याज के छिलके का फर्टिलाइज़र भी आप बना सकते हैं। प्याज का लिक्विड फर्टिलाइज़र बनाने के लिए आपको एयर टाइट कंटेनर लेना है। इसमें चार से पाँच मुट्ठी मैं प्याज के छिलके डाल रही हूँ। फिर मैं पानी ले रही हूँ जो एक लीटर है। इस कंटेनर को ढककर दो दिनों के लिए छाया वाली जगह में रख दें। सर्दियों के मौसम में आप 48 घंटे के लिए छोड़ सकते हैं और गर्मियों के मौसम में आप 24 घंटे के लिए इसे छोड़ दें। 24 घंटे बाद का रिजल्ट देखिए, पानी का रंग बदल गया है। प्याज के लिक्विड फर्टिलाइज़र को छलनी की सहायता से मैं छान लेती हूँ। देखिए, पानी का रंग पूरी तरीके से बदल गया है। प्याज के बचे हुए छिलका का यूज़ आप खाद बनाने के लिए कर सकते हैं। पचास प्रतिशत प्याज के छिलके के लिक्विड में पचास प्रतिशत पानी मिला रही हूँ। आप इसे अपने पौधे में स्प्रे कर सकते हैं या मिट्टी में भी मिला सकते हैं।
इसका यूज आप सभी प्रकार के पौधों में कर सकते हैं। प्याज के छिलके में विटामिन, सल्फर, पोटेशियम होता है जो पौधे में फल फूल लाने में मदद करता है। कई लोग प्याज नहीं खाते हैं, तो अगर वे प्याज के छिलके का यूज़ अपने पेड़ पौधों में करना चाहते हैं तो सब्जी बेचने वालों से प्याज के छिलके ले सकते हैं। उम्मीद करती हूँ दोस्तों आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो please like, share and subscribe. मिलते हैं किसी नए वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए bye bye friends, take care, thanks for watching this video.